नमस्कार दोस्तों दोस्तों एक पर फिर से बहुत बहुत स्वाकत आपका अमारे इस चैनल में और आज हमारे पास एक सेम्सन का टैब जी हाँ दोस्तों हमारे पास एक सेम्सन का टैब है गैलक्सी जे मैक्स जी हाँ दोस्तों यह देखे हमारे इसको पर लिखाओ है SM-T285YD यानि कि Samsung J-Max यह हमारा Samsung का J-Max टैब है और इसमें हमारा pattern lock लग गया हम आपको open करके चेक करा देते हैं पहले यह देखे हमने on किया Samsung Galaxy J-Max यह हमारा open हो रहा है इसमें हमारा pattern lock लग गया हम किस परकार से pattern lock remove करेंगे इस वीडियो के माद्यम चम आपको बताएंगे यह देखे दोस्तों हमारा यह tab on हो गया और यह हम pattern लगा कर इसमें भूल गया है और यह किस परकार से हम इसको remove करेंगे तो देखे दोस्तों सबसे पहले हम आपको बता देए कि आप वीडियो को शुरू से लेके लाज तक पूरा देखीगा without skip के क्योंकि आपने कोई भी step skip कर दी और वो आप से miss हो गई तो हो सकता आपके phone के अंदर किसी परकार की कोई समश्या उत्पन हो जाए तो आप से हमबल रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को शुरू से लेके लाज तक पूरा देखीगा without skip के तो चलिए दोस्तों सुरू करते हमारा आज का वीडियो यह देगे दोस्तों हमारा यह समसंगा गैलक्सी जे मैक्स टैब है और इसमें पैटन लग गया हम इसको कैसे रिमू करेंगे सबसे पहला हमें इसको स्विच आफ करना है हमने इसको स्विच आफ कर दिया स्विच आफ करने के बाद में दोस्तों हमें इसका यह मीनू बटन प्रेस करना है वोल्यूम अपर बटन प्रेस करना है और पावर ओन आफ बटन को प्रेस करना है तीनो बटन को हमें एक साथ प्रेस करना है हमें Minute बटन प्रेस करने है Here और ओन ऊप बंटन को प्रेस करने हमें सब्सक्राइब करें और अप्ड करने वीडियो सबसे पहले मैं शलेन ये देगें शल्क कि içे लिए सबसे पहले मैं मिन्ली अब हमें करें करें बॉल्यूम अपज़न को प्रेस करना है और ओन ऑफ बटन को तीनु बटन को में एक Сाथ प्रेस घाना तो अमने फोद्टन को क्यảo indicative है जोए बैडिया मेन भी ह目 होर्रें अब हमें प्रेस करके रखना है इसको जब तक हमारा ओन नहीं हो जए कर ऺ़िए यह देगे हमारा यह आ जाए हम तो हमें ओन आफ बटन को छोड़ देना है और यह मीनू बटन और वोल्यूम अप बटन को हमें प्रेस करके रखना है जैसे हम छोड़ेंगे इसको हमारे सामने स्क्रीन पे यह आ जाएगा यह देगे दोस्तों हमारे स्क्रीन पे यह श्यो हाज जाएगा अब हमें क्या करना है volume डाउन से नीचा आना है एक दो हमें दो श्टाप नीचा आना है और इसके उपर आना है web data oblique factory reset जीह हां दोस्तों हमें इसके उपर आना ए web data oblique factory reset हमें ये volume वोल्यूम डाउन बटन की सायता से इस प्रेस करना है तो हमारे सामने यह नया स्किनिन आ जाएगा हमें फिर वोल्यूम डाउन बटन का इस्तिमाल करना है हम डाउन बटन से आएंगे जी हाँ दोस्त हमें इस ओप्षन प्यान प्यान है यह डिलिट ओल यूजर डाटा के ऊपर और फिर हमें अनौ बटन की सायता से इसको कमांड को ओके करना है हम जैसे ही ओके करेंगे हमारे यह यहाँ पर यह डाटा हमारा एरेज होगा फ्रमेटिंग डाटा यह दिये देखे और जैसे हमारा यह complete हो जाएगा हमें दुबारा यह step पर लाके छोड़ देगा फिर हमें क्या करना है first step पर या कर रिबूट system now के उपर on-off button को press कर देना है हमने reboot system now पर आकर हमारे on-off button को press किया तो हमारा यह device है करें री स्टार्ट हो रहा है यह देखिए हमारा galaxy j flux रिस्टार्ट हो रहा हमें अभ इसको वेट करना है डेक्स्टप के आने तक का आ यह देखिए दोस्तो इसमें हमारह yak ai 2-3 मिनुट का समय लेगा क्योंकि हमारा यह सिस्टम फर्स्ट टाम में बूट हो रहा है लिए कर दो दो सब्साइब है जड़ byठंग गन्याओ्ट चुछके प्हुछके शाईचर को को चनूके जए प्हुछक Tenka ईप का को बादो जप का कि महें प्हुछके 1.2 जप ख依े अब के झाल, 10.3 आट छिक महते presentations कर OUT कर दो कि झार मुपकान की जुरी टो कि जुर चलिए यूटाओ की जए हुआगा की जख़ुँ की जाए हुआगा यह हुआगाओा ये सिस्वेंट की जग्या का रहा हुआगा की जए धिरा माँद़ुँ। यह देगे दोस्तों हमारा यह वैलकम आ गया हमें इसको next करना है next करने के बाद में हमारे यह वाइफाई से connection के लिए पूछेगा हमें इसको कुछ नहीं करना हमें next कर देना है अब हमें next करना है I agree कर देना हमें कि हमें date and time की setting पूछेगा हमें यहाँ पर हमारा GMT select कर लेना है प्लस 530 हमारा है इंडिया का हमने प्लस 530 यहां से GMT select कर लिया हमारा फिर हमें next कर देना है फिर next कर देना है यह हमें यहाँ पर यह set screen lock यह हम से पूछ रहा है अगर आप pattern लगाना चाहें तो आप इस पर click करके लगा सकते हैं जो भी pattern लगाना चाहें अगर आपको नहीं लगाना तो आप back करके skip कर देजिए इसको और skip anyway हमें इसके skip anyway पर click करना है यह सारे tick है हमारे हमें इस पर next कर देना है और यह हमारी create account के लिए बोल रहा है अगर आप नया बनाना चाहें बना सकते हैं sign in अगर आपको अपना पता है तो आप उस पर sign in कर सकते हैं आपका backup restore हो जाएगा अगर आप नहीं करना चाहते तो skip कर दिजिए हमें skip कर देना है skip और finish कर देना हमें finish करने के बाद में यह देखिए हमारा यह tab हमारा on हो चुक है यह देखिए हम इस पर जो भी चाहें वो लिख सकते हैं use कर सकते हैं और अब हम इसको lock लगाते हैं यह हमने lock लगा दिया अब हम इसको unlock करते हैं तो यह देखिए किसी परकार का कोई pattern हम से नहीं confirm कर रहा है अब हम आपको इसको model चेक करा देते हैं कौन सा है हम सेटिंग में चले जाते हैं इसके अब आउट फोन में जाते हैं और यह देखिए दोस्तों यह हमारा model है Samsung Galaxy J Max जिहां दोस्तों किस परकार से हमने हमारे Samsung J Max tab का pattern remove किया अगर वीडियो आपको पसंद आया तो एक like जरूर कर दीजेगा दोस्तों और हाँ दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजे ताकि हम बवीश्य में आपको और भी बेतर जानकार आपको बवीश्य में खाल्ब.